नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो केरिबियन प्रीमेर लीग के 11 एडिशन यानि की CPL 2023 की शुरुवात होने जा रही है 17 अगस से तो आज की इस वीडियो में मैं आपको केरिबियन प्रीमेर लीग 2023 से जुड़ी सभी जानकारी देने वाल हूँ जहांपर मैं आपको बताऊंगा कि CPL 2023 का क्या शेडूल रहेगा CPL 2023 में कौन कौन सी और कितनी टीम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं जबकि इस लीग में टोटल कितने मैचस खेले जाएंगे मैचों की टाइमिंग क्यों होगी मैचस कौन से वेन्यूस पर खेले जाएंगे इसके इलावा CPL 2023 का फॉर्मैट क्या रहेगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप CPL 2023 के सभी मैचस का लाइफ टेलीकास्ट और लाइफ स्ट्रीमिंग कौन-कौन से टीवी चैनल्स और मोबाइल एप की मदद से देख पाऊगे तो इस एक वीडियो में आपको CPL 2023 से जुड़ी कम्प्लीट इंफोर्मेशन मिलेगी इसलिए ओवरॉल ये वीडियो होने वाली है काफे ज़दा इंटरस्टिंग और इंफोर्मेटिव इसे लास तक ज़रूर देखेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ओन करने ताकि कि आपको क्रिकेट और IPL से जुड़ी ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो और अपडेट्स लगातार मिलती रहे हैं दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दू कि अगर आप इंटरनेशनल क्रिकेट और IPL से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूस एंड अपडेट्स सबसे पहले पाना चाहते हो तो आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लावा कमेंट बॉक्स में सबसे उपर पिंड मिल जाएगा लिंक पर क्लिक करके आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जॉइन कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दू कि इस बार CPL 2023 में भारत के अमबाती राइडू भी खेलते हुए नज़र आएंगे जिया दोस्तों यह officially confirm हो चुका है कि अमबाती राइडू CPL 2023 में पार्टिसिपेट करेंगे तो इस तरीके से प्रवीन तामबे के बाद अमबाती राइडू सिर्फ दूसरे भारती खिलाडी बनेंगे जो कि CPL में खेलेंगे अब हम बात कर लिते हैं CPL 2023 की स्टार्टिंग डेट और फाइनल डेट के बारे में तो CPL 2023 की शुरुवात होगी 17 अगस से जबकि इसका फाइनल मैच 25 सेप्टेंबर 2023 को खेला जाएगा और इस दुरान CPL 2023 में टोटल 34 मैचस खेले जाएंगे जिसमें 30 लीक स्टेज मैचस होंगे जबकि 4 प्ले ओफ मैचस खेले जाएंगे अब हम बात कर लेते हैं CPL 2023 में पार्टिसिपेट करने वाली टीम्स के बारे में तो CPL 2023 में टोटल 6 टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं जिनके नाम हैं बार्बाडोस रोयल्स, सेंट लूशिया किंग्स ट्विन्बैगो नाइट राइडर्स गयाना अमेजन वार्यर्स जमैका टालवास और सेंट किट्स और नैविस पेट्रियोट्स इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं वेन्यूस के बारे में तो CPL 2023 के सभी 34 मैचस वेस्ट इंडीस के 6 अलग-अलग वेन्यूस पर खेले जाएंगे जिसमें शामिल है सेंट लूशिया का डैरन सैमी नैशनल क्रिकेट स्टेडियम इसके इलावा सेंट केट्स का वार्नर पार्क जबकि बार्बाडोस का कैंसिंग्टन ओवल टुनिडार्ट का कुइन्स पार्क ओवल और टुनिडार्ट का ब्रैन लारा स्टेडियम जबकि गयाना का प्रोविडन्स स्टेडियम और अब दोस्तों बात कर लिते हैं CPL 2023 के फॉर्मैट के बारे में तो CPL 2023 डबल राउंड रॉबिन और प्ले ओफ्स फॉर्मैट में खेला जाएगा जहां पर हर टीम लीग स्टेज में एक दूसरे के खिलाफ दो मैचस खेलेगी यानि कि हर टीम लीग स्टेज में टोटल दस मैचस खेलेगी और लीग स्टेज एंड हो जाने के बाद जो टॉप की चार टीमस होंगी पॉइंट स्टेबिल पे डेरन सैमी नैशनल क्रिकेट स्टेडियम में इंडियन टाइम के हिसाब से सुभा के साड़े 4 बजे से यानि की 4.30 एम से जबकि दूसरा मैच खेला जाएगा 18 अगस्त को सेंट लूशिया किंग्स और बार्बाडोस रॉयल्स के बीच डेरन सैमी नैशनल क्रिकेट स्टेडिय में इंडियन टाइम के हिसाब से शाम के 7.30 बजे से यानि की 7.30 पीम से और बाकी के लीग स्टेज मैचस का शिडूल आप अपनी स्क्रीन पर क्लियरली देख सकते हो जहाँ पर लीग स्टेज का आखरी मैच खेला जाएगा 18 सेप्टेंबर को गयाना अमेजन वॉर्यर्स औ और बार्बडोस रॉयल्स के बीच प्रॉविडन्स स्टेडियम में इंडियन टाइम के हिसाब से सुबा के 4.30 बजे से यानि की 4.30 एम से इसके बाद प्ले ओफ मैचस खेले जाएगे जहाँ पर 20 सेप्टेंबर को एलिमिनेटर मैच होगा 3rd प्लेस और 4th प्लेस टीम के ब बजे से इसके बाद 23 सेप्टेंबर को कौलिफायर 2 खेला जाएगा विनर ओफ एलिमिनेटर वर्सिस लूजर ओफ कौलिफायर 1 के बीच प्रॉविडन्स स्टेडियम में इंडियन टाइम के हिसाब से सुबा के 4.30 बजे से जबकि 25 सेप्टेंबर 2023 को CPL 2023 का फाइनल मैच ख खिला जाएगा विनर ओफ कौलिफायर 1 वर्सिस विनर ओफ कौलिफायर 2 के बीच प्रॉविडन्स स्टेडियम में इंडियन टाइम के हिसाब से सुबा के 4.30 बजे से यानि की 4.30 एम से इसके लावा मैं आप सभी को बता दू कि CPL 2023 के सभी 34 मैचस तीन अलग-अलग टाइम स्लोट्स पर खेले जाएंगे जहांपर कुछ मैचस इंडियन टाइम के हिसाब से सुबा के 4.30 एम से स्टार्ट होंगे जबकि कुछ मैचस इंडियन टाइम के हिसाब से सुबा के 5.30 एम से स्टार्ट होंगे और बाकी के मैचस इंडियन टाइम के हिसाब से शाम के 7.30 एम स से स्टार्ट होंगे इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं CPL 2023 की live telecast और live streaming details के बारे में तो अगर हम सबसे पहले live telecast की बात कर लें तो इंडिया में Caribbean Premier League 2023 का live broadcasting rights Star Sports Network के पास है जहां पर आप TV में Star Sports 1 channel और Star Sports 1 HD channel की मदद से CPL 2023 के सभी matches का live telecast enjoy कर पाओगे वहीं अगर हम बात कर लें live streaming की तो आप अपने mobile phone में fan code application या फिर fan code की website की मदद से CPL 2023 के सभी matches की live streaming enjoy कर सकते हो हाला कि आपको सबसे पहले fan code में CPL 2023 का tour pass purchase करना पड़ेगा जो की 99 rupees का होगा तभी दोस्तों आप CPL 2023 के सभी matches की live streaming अपने mobile phone में देख पाओगे so friends ये रही CPL 2023 से जुड़ी सभी जानकारी I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आयोगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो तो उसे like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें महीं पर दोस्तों आप हमें नीचे comment box में ये जरूर बताएं कि आप CPL 2023 के लिए कितना ज़दा excited हो और CPL 2023 में आपकी favorite team कौन सी है इसके इलावा cricket matches की fantasy playing 11 और cricket से जुड़ी हर छोटी बड़ी news and update सबसे पहले पाने के लिए आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जरूर जोइन कर लें टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा so friends मिलते हैं आप से किसी नई और interesting वीडियो में till then take care, stay safe and goodbye